अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, बहुत सारे लोगों का ये सवाल होता है कि हम हमेशा मोटिवेटेड कैसे रहें और जो भी काम को शुरू करें वो पूरे डेडिकेशन के साथ ख़त्म करें और कैसे सक्सेस हासिल करें। बट अफसोस की बात तो ये है कि हम कितने भी मोटिवेशनल वीडियोस देख लें, हमारा मोटिवेशन और एक्साइटमेंट लेवल एक टाइम आने के बाद ख़त्म हो ही जाता है और एंड में हम फिर सब कुछ वैसा ही करने लगते हैं जैसे नॉर्मली हमारी हमेशा की आदत होती है। लोग ज़्यादातर अपनी आदतों से मजबूर होते हैं और उसके हिसाब से ही काम करते हैं, चाहे कोई कितना भी समझा ले, लोग ज़्यादातर अपनी आदतों से मजबूर होते हैं, उनके हिसाब से ही काम करते हैं, चाहे उन्हें कोई कितना भी समझा ले। एक्चुअली इंसान बने ही ऐसे हैं कि हमारे लिए हमारी आदतों को बदलना बहुत मुश्किल होता है। पर यह याद रखें कि आपकी सही आदतें ही आपकी सक्सेस और फेलियर के बीच का इम्पॉर्टेंट फैक्टर बनेगी। सो, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी हैबिट हमें अपने अंदर डेवलप या चेंज करनी चाहिए। आज मैं आपके साथ ऐसी ही हैबिट शेयर करूंगा जिससे आप परमानेंट मोटिवेट हो जाएंगे एंड कामयाबी आपके कदम चूमेगी। देखिए, मैं टेम्पररी मोटिवेशन की बात नहीं करूंगा, मैं आपको परमानेंट मोटिवेट करने वाला हूं। आपने यूट्यूब में बहुत सी वीडियोस देखी होगी, बट उसको देखने के बाद भी आप मोटिवेट नहीं हुए होंगे। तो मैं इस वीडियो में इस्लामिक मेथड बताऊंगा जिससे आप परमानेंट मोटिवेट हो जाएंगे, क्योंकि परमानेंट मोटिवेशन का तरीका सिर्फ islam के पास ही है। तो मैं आपको जो तरीका बताने वाला हूँ उसको आप फॉलो करेंगे तो दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी आपको मिल जाएगी। और आप पूरी दुनिया में जहाँ भी चले जाओ, आप जिस जगह भी जाओगे आप वहाँ पर रोशनी कर दोगे, क्योंकि अगर कोई इंसान दीन पर चलता है तो उसको दुनिया में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला बहुत ज़्यादा नवाजते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोग कमेंट में ये ज़रूर बताइएगा कि आप स्टूडेंट हैं या हाउसवाइफ या फिर वर्किंग प्रोफेशनल, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम आपके हिसाब से ही कंटेंट लाएं। एंड नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक पर चाहिए वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम उन टॉपिक्स पर भी वीडियो बना के आपके पेश खिदमत रखें। So let's begin. Habit number one, art of prioritising. हमारा जो काम सबसे ज़रूरी है वह काम हमें सबसे पहले करना चाहिए। अब ये आदत बोलने को तो बहुत सिंपल है, पर सबसे मुश्किल भी यही है। मोस्टली लोगों को ये समझ नहीं आता है कि कौन सा काम पहले करें, और जिनको समझ में आता भी है तो भी वो लोग ये चीज़ को कर नहीं पाते। लोग अपना टाइम ऐसे ही बर्बाद कर देते हैं और फिर रात में रिग्रेट होता है कि आज का दिन भी ऐसा ही चला गया और कुछ भी प्रोडक्टिव काम नहीं हो पाया। आप लोगों ने भी ये ऑब्ज़र्व किया होगा कि कितनी बार ऐसा होता है कि हम डिस्ट्रैक्ट होकर अपने फेसबुक फीड्स को स्क्रॉल करने लगते हैं या फिर इंस्टाग्राम के रील्स को देखने लगते हैं या फिर यूट्यूब पर वीडियोस या टीवी देखकर टाइम पास करने लगते हैं और कुछ नहीं तो बस बेवजह की बातें सोचने लगते हैं, जबकि हमें कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट काम ख़त्म करने बाकी होते हैं। ये सबसे कॉमन आदत में से एक है जो हमारा बहुत सा इम्पोर्टेंट टाइम वेस्ट करती है।
और हमें कभी एक एवरेज इंसान से ऊपर बनने नहीं देती है। सो, अगर आपको कुछ करना है लाइफ में तो हर रोज़ वो काम सबसे पहले ख़त्म करिए जो काम आपको आपके गोल्स तक पहुंचाने में हेल्प करता है और उसके बाद ही फिर दूसरे कामों को करें। और अगर आपको प्रायोरिटाइजिंग सीखना है तो आपको अपने अंदर डिसिप्लिन एंड फोकस पैदा करना होगा। एंड फोकस एंड डिसिप्लिन पैदा करने का सबसे बेहतरीन तरीका है पाँच टाइम की पाबंदी से तकबीर ऊला के साथ नमाज़ पढ़ना। तकबीर ऊला का मतलब मस्जिद जाके जमात से नमाज़ पढ़ना और वो भी फ़र्स्ट रकात में आप शामिल होंगे तभी वो तकबीर ऊला कहलाएगी। सेकेंड रकात में शामिल होंगे तो जमात का सवाब तो मिलेगा, बट तकबीर ऊला का सवाब नहीं मिलेगा। तो अगर आप फाइव टाइम का नमाज़ पाबंदी से अदा करते हैं तो आपके अंदर डिसिप्लिन अपने आप पैदा होता चला जाएगा और कंसंट्रेशन एंड फोकस लेवल भी नमाज़ पढ़ने से इंक्रीज़ होता चला जाएगा। और अगर आप 40 दिन तक तकबीर उला के साथ नमाज़ अदा कर लेते हैं तो आपके और जन्नत के बीच की जो दीवार है वो मौत है। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। Habit number two, begins with the end in mind. ये हैबिट समझाने के लिए आपको मरना होगा। सो आप भी मेरे साथ ये इमेजिन करें कि आप एक फ्यूनरल, एक मैयत में गए हो, पर ये बाकी फ्यूनरल से बहुत ही अलग है। बिकॉज जब आप देखते हो तो आपको पता चलता है कि ये तो आपका खुद का ही फ्यूनरल है। उस टाइम आप अपने लिए क्या-क्या बोलना चाहोगे, ये एक बहुत ही इम्पैक्टफुल क्वेश्चन है। क्या आप वो सारी चीज़ें अभी कर रहे हैं जो आप अपने आप को देखकर तब बोलना पसंद करोगे? एग्जाम्पल, अगर आप चाहते हो कि आप बोल सको हाँ मैं एक बहुत ही अच्छा इंसान था, तो क्या आप अभी एक बहुत अच्छे इंसान हैं? क्या आप लोगों की हेल्प करते हैं? लोगों के साथ आपका बिहेवियर कैसा है? या फिर आप कहें कि मैं एक बहुत ही दीनदार इंसान था, तो क्या आप अल्लाह के बताए हुए अहकामों पर चल रहे हैं, पूरे islam को फॉलो कर रहे हैं? तो अगर आपको अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल करना है तो एक बार आज अपने आप को मार दीजिए और सोचिए, जब कब्र का सवाल पूछने जब फरिश्ता आएगा और जब आप उसके सवालों का जवाब नहीं दे पाओगे, और फिर जब वो आपको अजाब देगा और फिर आप उसको बोलोगे कि मुझे बस एक बार दुनिया में वापस जाकर मेरा अमाल सही करके आने दो। तो अगर आप सच में मर जाओ तो आपके पास वापस आने का मौका नहीं होगा और आपको अजाब दिया जाएगा। इसीलिए अभी भी टाइम है आपके पास, अपने habits को सुधार लीजिए एंड अपने आप को दीनदार बनाने की कोशिश करिए, क्योंकि ऐसा हो नहीं सकता कि कोई इंसान दीन पर चले और उससे दुनिया छूट जाए। अगर आप दीन को फॉलो करोगे तो दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी हासिल होगी आपको इंशाअल्लाह।
Habit number three, be proactive. एक रेस्टोरेंट में एक औरत के ऊपर कॉकरोच आकर बैठ जाता है। वो एकदम डर जाती है, पैनिक होकर चिल्लाने लगती है और उछल उछल कर उसे अपने दोनों हाथों से दूर फेंक देने की कोशिश करती है। इतने में उस औरत के हाथ लगने से कॉकरोच उड़कर एक दूसरी औरत पर आकर गिर जाता है और वो भी पैनिक होकर उस दूसरी औरत जैसा ही बिहेव करने लगती है। यह देखकर पास में खड़ा एक वेटर उनकी मदद करने जाता है। इधर उधर फेंकने में कॉकरोच अब वेटर के ऊपर आकर बैठ जाता है, बट वेटर चिल्लाने और पैनिक होने के बजाय सीधा खड़ा होता है, कॉकरोच को अपने शर्ट के ऊपर चलने को अच्छे से ऑब्जर्व करता है और जब उसे कॉन्फिडेंस फील होता है तब फ़ौरन कॉकरोच को अपनी उंगली से पकड़ लेता है और रेस्टोरेंट के बाहर फेंक देता है। इस स्टोरी को हम प्रोएक्टिव एंड रिएक्टिव कंसेप्ट से रिलेट कर सकते हैं। यहाँ वेटर एक प्रोएक्टिव इंसान था जिसने उन औरतों की तरह सिचुएशन पर रिएक्ट करने के बजाय सोच के सॉल्यूशन निकाला और उसके अकॉर्डिंग ही प्रॉपर एक्शन लिया। रिएक्टिव और प्रोएक्टिव होने में बहुत डिफरेंस है। रिएक्टिव लोग हर चीज़ के लिए दूसरे को ब्लेम करते हैं। उनका देश तरक्की नहीं कर रहा है क्योंकि गवर्नमेंट अच्छी नहीं है। वो तरक्की नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनका बॉस अच्छा नहीं है। वो खुश नहीं है क्योंकि लोग अच्छे नहीं हैं। और अगर कुछ ना मिले तो वो अपनी किस्मत को ही ब्लेम करने लगते हैं। उन्हें लगता है कि चीज़ें कंट्रोल करना उनके हाथों में नहीं है, सब हालत और किस्मत का खेल है, सारी प्रॉब्लम बाहर से आ रही है। पर एक्चुअली में उनकी ये सोच ही बहुत बड़ी मेन प्रॉब्लम है। वो यूजुअली ऐसी सेंटेंसेस यूज़ करते हैं जैसे मैं कुछ नहीं कर सकता, क्या करूँ, मैं बचपन से ही ऐसा हूँ, वो मुझे बहुत गुस्सा दिलाता है। जबकि प्रोएक्टिव लोग अपनी फीलिंग्स का कंट्रोल दूसरों को देने के बजाय खुद संभालते हैं। वह अपने हर एक्शन की हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी खुद पर लेते हैं। हालात और किस्मत को ब्लेम करने के बजाय सिचुएशन को वो खुद कैसे बेटर कर सकते हैं इस बारे में सोचते हैं और एक्शन लेके उसे सही भी करते हैं। आप हमेशा उन चीज़ों पर फोकस करो जो आप चेंज कर सकते हो, ना कि उन चीज़ों पर जो आपके हाथों में नहीं है। Habit number four, seek first to understand then to be understood. समझो एक दिन आप चश्मे वाले के पास जाते हैं एंड उसको बताते हैं कि दो दिन से आपको बराबर दिख नहीं रहा है। ये सुनकर चश्मा वाला फ़ौरन अपना पहना हुआ चश्मा निकाल कर आपको दे देता है और बोलता है कि लो इसे ट्राई करो, ये मेरे लिए काफ़ी सालों से अच्छे से काम कर रही है। सो आप वह चश्मा पहनते हो पर आपको और भी ख़राब दिखने लगता है। अब ऐसा होने के बाद कितने चांसेस है कि आप उस चश्मे वाले के पास वापस जाओगे? शायद ही कभी। पर एक्चुअली में हम भी थोड़े बहुत इस चश्मे वाले जैसे ही हैं। जब हम लोगों से बात करते हैं और उनके प्रॉब्लम को डायग्नोस या अच्छे से समझने से पहले ही उन्हें सॉल्यूशन देना या लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। हम ये इजली बोल देते हैं कि कोई हमारी फीलिंग्स नहीं समझता, पर खुद भी कभी आपने सामने वाले की फीलिंग को समझने की कोशिश की है? नहीं ना। हम तो सिर्फ ऊपर ऊपर से ही बातों को सुनकर सामने वाले को सॉल्यूशन दे देते हैं, बट सामने वाले के लिए वो चीज़ प्रैक्टिकल है भी कि नहीं, वो चीज़ हम नहीं सोचते। तो कभी भी आप जब किसी को कुछ सॉल्यूशन दे तो आप अपने आप को उनकी जगह पर रखना और फिर सोचना कि क्या जो सॉल्यूशन आप दे रहे हैं, क्या आप उनकी जगह पर होते तो क्या आप उस सॉल्यूशन को खुद इम्प्लीमेंट करते? तो अगर आप खुद वो चीज़ करते तो ज़रूर आप वो सॉल्यूशन उनको दीजिए, नहीं तो नहीं दीजिए। उनको मिसगाइड मत करिए। किसी को गुमराह करना, किसी को गलत रास्ता दिखाना भी एक बहुत बड़ा गुनाह है। अल्लाह पाक हम सबको ऐसी गुमराही से बचाए। Habit number five, sharpen the saw. एक आदमी बहुत देर से पेड़ को काटने की कोशिश कर रहा था। वो एकदम थक चुका था, पर उसे पेड़ कटा ही नहीं जा रहा था। पास ही एक लकड़हारे ने ये देखा तो वो उसके पास गया और उसे सलाह दी कि उसे पहले अपनी आरी तेज़ कर लेनी चाहिए। यह बात सुनकर वो आदमी ने उससे कहा, ये करने में तो टाइम जाएगा, अभी शायद आपको यह जवाब स्टूपिड लगे, पर हम भी यूजुअली ऐसे ही करते हैं। हम एक्सरसाइज के लिए दिन के 30 मिनट नहीं निकाल सकते ताकि हमारी हेल्थ अच्छी रहे। 15 मिनट कोई बुक नहीं पढ़ सकते ताकि हमारी नॉलेज बढ़े, और फिर हम कंप्लेन भी करते हैं कि हमारी ज़िंदगी अच्छी क्यों नहीं है। हैबिट नंबर फाइव हमेशा अपने आप को बेहतर बनाने पर फोकस करती है। अपने टाइम का सबसे अच्छा यूज़ हमें खुद को इन चार एरियो में बेहतर बनाने के लिए करना चाहिए, physical, mental, social and spiritual. ये हैबिट बाकी चार हैबिट के सराउंड करती है और हमें उन habits को फॉलो करना पॉसिबल कराती है। तो हमें हमेशा अपने आप को बेहतर बनाने के लिए कोशिश करते रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप फिजिकली फिट नहीं रहेंगे तो आप बीमार हो जाएंगे और एक बीमार आदमी कुछ भी नहीं कर सकता। तो इसीलिए आपको अपनी हेल्थ को मेंटेन करने के लिए टाइम निकालना ही निकालना चाहिए। आप लोग फजर की नमाज़ के बाद ज़रूर वॉक किया करें। बस 15 मिनट की वॉक आपके लिए काफ़ी है। धीरे धीरे इस ड्यूरेशन को बढ़ाते जाइएगा और इसमें और वर्कआउट ऐड करते जाइएगा। नाउ अब हम बात करते हैं कि अपने आप को मेंटली स्ट्रांग कैसे बनाएं। तो अपने आप को मेंटली स्ट्रांग बनाने के लिए आप कुरान पढ़ा करिए, वो भी समझ कर। यही आपको मेंटली स्ट्रांग बनाने के लिए काफ़ी है। और अगर इतना भी नहीं कर सकते तो रोज़ थोड़ा टाइम निकाल कर इस्लामिक स्कॉलर्स का बयान सुना करिए, ताकि आपके माइंड में कुरान और हदीस की बातें हिट करे बार बार। जब ऐसा होगा ना तो देखना आप मेंटली अपने आप स्ट्रांग होते चले जाएंगे। और कुरान पढ़ने के साथ साथ आप इस्लामिक स्कॉलर का बयान भी सुनेंगे तो फिर सोने पर सुहागा हो जाएगा।
नाउ अब हम सोशली स्ट्रांग कैसे बने ये देखते हैं। तो देखिए, अगर आप अभी स्टूडेंट हैं तो आपको सिर्फ अभी अपने पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए और आपको सोशली स्ट्रांग बनने की ज़रूरत नहीं है। सोशली स्ट्रांग वो लोग बने जो लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं या फिर जिनकी पढ़ाई कंप्लीट हो चुकी है। एंड सोशली स्ट्रांग बनने का मकसद है कि आप अच्छे अच्छे लोगों के साथ अपने कनेक्शन बनाइए जो दुनियावी और दीनी मामले में आपको आगे बढ़ने में मदद करे। Because we are the average of five people spend the most time with. हम उन पांच लोगों के एवरेज होते हैं जिनके साथ हम अपना ज़्यादा समय स्पेंड करते हैं। तो इसीलिए अपने फ्रेंड्स अच्छे बनाएं। और ऐसे लोग अगर आपके लाइफ में हैं जो लोग आपको आगे बढ़ने नहीं दे रहे हैं और हमेशा सैड एंड डिप्रेस्ड होते हैं और हमेशा नेगेटिव बातें करते हैं, तो ऐसे टॉक्सिक लोगों को अपनी ज़िंदगी से बाहर निकाल कर फेंक दीजिए, नहीं तो ये लोग आपकी लाइफ को भी टॉक्सिक बना देंगे और खुद तो अंधकार में जाएंगे ही, साथ ही साथ आपको भी डार्कनेस में लेकर चले जाएंगे। तो आप ऐसे लोगों को अपने करीब रखिए जो लोग पॉजिटिव एंड ऑप्टिमिस्टिक हैं, आपको सपोर्ट करते हैं एंड आगे बढ़ने में आपकी हेल्प करते हैं। नाउ अब स्पिरिचुअली कैसे स्ट्रांग बनते हैं हम वो देखते हैं। तो देखिए, स्पिरिचुअली स्ट्रांग क्यों बने, सबसे पहला सवाल ये आ रहा होगा आपके माइंड में। तो देखिए, आपको परमानेंट मोटिवेटेड रहने के लिए आपको स्पिरिचुअली स्ट्रांग बनना पड़ेगा, क्योंकि अगर islam को आप अपनी ज़िंदगी से निकाल दोगे तो आप मोटिवेट तो क्या, आप खुश भी नहीं रह पाओगे और डिप्रेशन के अंधकार में डूबते चले जाओगे। और वो डार्कनेस से बाहर सिर्फ islam की रोशनी ही निकाल सकती है आपको। तो स्पिरिचुअली स्ट्रांग बनने के लिए आप दीन पर चलना शुरू करिए और islam को हंड्रेड परसेंट फॉलो करिए। उसके बाद देखना कैसे आपकी ज़िंदगी में सुकून आएगा और आखिरत की कामयाबी तो मिलेगी ही, साथ ही साथ दुनिया में भी ऐसी ऊंचाई पर पहुंच जाओगे ना कि सोच भी नहीं सकते। तो स्पिरिचुअली स्ट्रांग बनने के लिए पैगंबरों और सहाबा की सीरत पढ़िए, उनके बारे में जानिए कैसा था उनका लाइफ स्टाइल, किस तरह था उनका स्ट्रगल, किस तरह से वो अपनी लाइफ जीते थे, उनकी टीचिंग्स क्या थी, उन पर कैसे कैसे आजमाइश आई थी, वो कैसे डील करते थे उन सबसे। तो मैं इसकी गारंटी लेता हूँ कि आपकी ज़िंदगी की हर हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको पैगंबरों और सहाबा की सीरत में देखने को मिलेगा। तो ये काम भी शुरू करिए, इंशाअल्लाह फिर देखना अल्लाह की मदद कैसे आती है। तो ये रहा हमारा फाइव habits. आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि कौन सी habits आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई, और इंशाअल्लाह लिख कर नियत कर लीजिएगा कि सारी habits को आप अपने अंदर डेवलप करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको ऐसा लगा कि ये वीडियो यूज़फुल है तो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करिए। आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए थैंक यू वेरी मच. मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।